पाकिस्तान में इस्थित एतिहासित मंदिर हिंगलाज माता का शक्ति पीट सिंधी की राजधानी कराची जिले के बारीकला गाउं में माता का मंदिर सुरम पहाडियों की तलहडी में इस्थित है ये पहाडिया पाकिस्तान द्वरा जवरन कप जाये गए बलीजिस्तान में हिंगो नदी के समी हिंगलाज क्षेतर में इस्तित हैं यहां का मंदिर प्रभान 59 शक्ति बिठों में से एक है हिंगलाज ही वह जगह है जहां माता का सीर गिरा था यहां माता सती कोट करी रूप में जब की भगवान शंकर भीम लोचन बहरव रूप में प्रदिश्ठित हैं कटास राज का शिव मंदिर पाकिस्तान के पंजाब प्रांत में जिला चकवाद शहर से करीब 30 किलो में दुर दक्षिन में कोईस्तान नमत परवर्द सरंखला में महाभारत कारी कटास राज नाम का एक गाउं हैं इस मंदिर परिशर में राम, हनुमान और शिव मंदिर खास तोर से देखे जा सकते हैं इंदु मान्यताओं के अनुसर जब शिव जी की पत्नी सती का निदन हुआ तो वह इतना रोए कि उनके आसू रुके ही नहीं और उन्हीं आसूं के कारण दो तालाब बन गए इन में से एक राजस्थान के पुषकर में हैं और दूसरा यहां कटाश में इस्तिव इंदु पुराणिक कथाओं के अनुसर शिव में सती से शादी के बाद कई साल कटाश राज नहीं गुजा रहे थे यह मंदिर करीब 900 साल पुराना है भगवान नरसी का मंदिर भगवान नरसी के समान में एक मंदिर बनवाय था जो वर्तमान में पाकिस्तान इस्तिव पंजाब के मुलतान शहर में है इसे प्राचिनकाल में स्रीहरी के भगवान पुराद का मंदिर के रूप में जाना जाता था इस मंदिर का नाम पुराद पुरी मंदिर है मुल्टान के विश्व पसित केले के अंदर बना यह मंदिर किसी जमाने में मुल्टान शहर की पहचान हुआ करता था होली के समय यहां विशेश पूजा हर्चना आई जित की जाती है वैसर इस मंदिर के बारे में कहा जाता है कि यहीं नर्शी वगवान ने एक खंबे से निकल कर प्रलाद के पिता हिरन्य कश्चप को मारा था यह भी माना जाता है कि होली का तिवार और होली का दहन की प्रखा भी यहीं से प्रारंब हुई थी पंचमुखी हनुमान मंदिर कराची के इस देड़ हजार साल पुराने पंचमुखी हनुमान मंदिर में आज भी काफी लोग आते हैं नागर पारकर के इसलाम कोट में पाकिस्तान का यह इकलोता एतिहासिक मंदिर है एक और पंचन की हनुमान मंदिर कराची के शालजा शहर में बना है इस मंदिर को जिन्मत्धार के सक्थ जरूरत है यहां के पंचन की हनुमान की मुर्ति अद्वुत है गुरु गोरकनाथ का मंदिर पाकिस्तान के पेशावर में गुरु गोरकनाथ मंदिर है यह मंदिर 170 साल पूराना बताया जाता है यह मंदिर बटवार के बात से ही बंद पड़ा हुआ था लेकिन पेशावर हाई कोर्ट के आदेश पर नौमबर 2011 में इसे दोबारा खोला गए गोरी मंदिर सिंध प्रांत के थार पारकर जिले में है पाकिस्तान के इस जिले में अधिकतर आदिवासी है जिने थारी हिंदू कहा जाता है मद्यकार में बने इस मंदिर में हिंदू और जेन धर्म के अने एक देवी दियुताओं की मुर्तियां रखी हुई है पाकिस्तान के कत्रपंधियों के बरते प्रभाव के कारण यह मंदिर भी जीर और शीर ने अवस्था में पहुंच चुका मरी इंडस मंदिर पंजाब के कालाबाद में इस्थिकिया मंदिर मरी नामक जगरपद है जो कभी गांधार प्रदेश का हिस्सा थी चीनी यात्री घहनसांग ने भी अपनी पुस्तक में मरी का उल्ले किया है पाची सदी में बना ये मंदिर इस्थापत्ती की दरष्टी से अध्वुत है लेकिन उपक्षा के कारण खंडर हो चुका है स्री वरुंदेव मंदिर एक हजार साल कुरा ने इस अध्वुत मंदिर को 1947 में बटवारे के बाद भूम वाफियाओं ने अपने कज्जे में ले लिया था 2007 में पाकिस्तान हिंदु काउंसिल्स ने इस बंद पड़े और छतिगर्ष्ट मंदिर और फिर से तया करने का फैसला किया जून 2007 में इसका नियंत्रं पी एच सी को मिल गया लेकिन इस मंदिर की देखरे अभी भी नहीं होती है सौमी नाराण मंदिर सिंद प्रांत के कराची के एमें जिन्ना रोड परिस्थी थे अपरेल 2004 में मंदिर ने अपनी 150 वी सालविरह मनाई मंदिर में बनी धर्मशाला में लोगों के ठैरने की यवस्ता है इस मंदिर के बारे में कहा जाता है कि यहां हिंदियों के साथ मुस्लिम भी पहुंशते हैं साधु बेला मंदिर सुकूर आध्वे गद्धी नशीन बावा बंखंडी महराज की मरत्यू के बाद संत हरनाम दास में इस मंदिर का निर्मान अठ्थारा सु उन्नभ्य में कराया सिंद प्रांत के शुकूर में बावा बंखंडी महराज अठ्थारा सु तेवीस में आये थे उन्होंने मेनाथ परभाद को एक मंदिर के लिए चुना यहां होने वाला बंडा रापूरे पाकिस्तान में मशहुर है राम मंदिर सेथपूर पाकिस्तान की राध्थाने इसलामाबाद के आसपास और पंजाब के रावन पिंडी शहर में कई एतिहासिक मंदिर और गुरुद्वारे मुझूद हैं इसलामाबाद में पुराने समय के तीन मंदिर हुआ करते थे एक सेथपूर दूसरा रावन्धा और तिसरा गोड़रा के महशूर दारगर के पास है। सेथपूर गाव में इस्थित राम मंदिर के बारे में कहा जाता है कि ये राजा मानसीन के समय में 1580 में बनवाया गया था।